हेलो दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि output क्या है और output devices कौन कौन सी होती हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं what is output. जैसा कि हमें पता है, हम कंप्यूटर को इनपुट देते हैं तो वो आगे कंप्यूटर में क्या होती है, ये कंप्यूटर मिसाल के तौर पर है इधर सारी वो क्या होती है, प्रोसेस होती है। तो जैसे ही वो प्रोसेस हो जाए, जैसे ही इनपुट प्रोसेस हो जाए तो वो हमें output देती है। Output को हम ओ से ज़ाहिर करते हैं। इनपुट आई कंप्यूटर में, कंप्यूटर ने प्रोसेस की और कंप्यूटर ने output दे दी। तो यही कंप्यूटर का सारा प्रोसेस होता है। जो भी जिस किस्म की भी इनपुट दें तो वो प्रोसेस होने के बाद output में चली जाती है। तो यही कंप्यूटर की डेफिनेशन है। हमने तीन चीज़ें जो इस वीडियो सीरीज़ में मेनली देखनी है वो एक इनपुट है कि इनपुट क्या होती है और इनपुट devices क्या होती हैं, जिनको हम पिछली वीडियो में देख चुके हैं। हम सीपीयू के बारे में भी डिस्कस कर चुके हैं कि सीपीयू क्या होता है और सीपीयू में कौन कौन सी चीज़ें, मेमोरी, इस तरह की सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं, कंप्यूटर को डिस्कस कर चुके हैं। अब हम output devices को थोड़ा सा डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो देखते हैं output क्या होती है। Output is the data that has been processed into a useful form, यानी कि जिसकी यूज़फुल फॉर्म बन चुकी है। ऐसा डेटा जो कि इनपुट पहले था वो यूज़फुल फॉर्म में नहीं था, फिर कंप्यूटर को हमने उसमें प्रोसेसिंग की तो वो यूज़फुल फॉर्म में बन गया। Output is the data that has been processed into a useful form. Output क्या होती है? ऐसा डेटा जो प्रोसेस हो गया है। तो output इन सारी devices से हो सकती है, प्रिंटर से हो सकता है, मोबाइल स्क्रीन पर टेक्स्ट शो हो सकता है, ग्राफिक्स प्रिंट हो सकते हैं पिक्चर की फॉर्म में, monitor पर डेटा प्रिंट हो सकता है। इस तरह मुख्तलिफ़ किस्म की LCD वीडियो और devices होती हैं जिनसे हम एम पी फोर प्लेयर, इसके अलावा ऑडियो से भी, speaker से भी जो है डेटा output होता है। तो ये हर किस्म का डेटा इस तरह से output हो सकता है और ये यूज़फुल Information होती है, इसका कोई मतलब होता है। Output device क्या होती है? ये any type of hardware, hardware जिनको हम टच कर सकें। तो output device कौन सी होती है? ऐसी हार्डवेयर कंपोनेंट जो कि Information को हम तक पहुंचाता है। मिसाल के तौर पर speaker है तो हम उससे आवाज़ सुनते हैं, अगर monitor है तो उस पर हम वीडियो देखते हैं। तो इनमें कौन कौन सी devices शामिल हैं? सबसे पहले display devices। Display devices में जिनसे हमें नज़र आता है, मिसाल के तौर पर Monitor हो गया, इसमें प्रिंटर जिनसे हम प्रिंटर करते हैं, पेपर पर चीज़ें प्रिंट करते हैं, पिक्चर को प्रिंट किया जाता है। Speaker, हेडफोन एंड ईयरबड्स जिनसे हम सुनते हैं। डेटा प्रोजेक्टर यानी कि हम क्लास में भी यूज़ कर रहे होते हैं, जो कि वाइट बोर्ड पर हम मीडिया यूज़ करते हैं और वाइट बोर्ड पर वो हमें बड़ी फ़ोटो को बड़ा करके दिखा देता है, डेटा प्रोजेक्ट करके दिखा देता है, जिनको हम मल्टीमीडिया भी आम ज़बान में कहते हैं।
जो कि बड़ी स्क्रीन पर छोटे स्क्रीन से डेटा डिस्प्ले करवाए उसको डेटा प्रोजेक्टर कहते हैं। इंटरैक्टिव वाइट बोर्ड, अब मुख्तलिफ़ किस्म की स्क्रीन बन गई हैं जिनको इंटरैक्टिव वाइट बोर्ड कहते हैं, उन पर हम टच भी कर सकते हैं, तो यूज़र को दिखाने के लिए कोई चीज़ इस तरह उसमें फिर क्लिकेबल भी होते हैं। तो इस तरह के वाइट बोर्ड बन गए हैं जो डिजिटल वाइट बोर्ड हैं, तो उनको भी output devices कहा जाता है। Force feedback game controller, अब ये game controller होते हैं, मिसाल के तौर पर कुछ गेमों में अब हमें गन प्रोवाइड की जाती हैं कि हम उन गन से फायर करते हैं, तो जैसे ही हम फायर करते हैं तो वो साथ में, हालांकि वो गेम में फायरिंग हो रही होती है, लेकिन जैसे वो फायर होता है तो वो जो बंदूक होती है या गन होती है वो वाइब्रेट भी होती है, तो हमें वो फीडबैक भी मिलता है, हाँ जी हमारा फायर हुआ है, हमारा फायर सही लगा है या नहीं लगा, तो वो हमें वापस फीडबैक मिल रहा होता है। फीडबैक की सूरत में हमें output साथ साथ मिल रही होती है, तो वो भी एक किस्म की output है। Tactile output, अगर आप लोगों ने वर्चुअल रियलिटी का सुना है तो ठीक है, अगर नहीं सुना फिर भी अगर कोई इंटरेस्ट रखता है टेक्नोलॉजी के बारे में वो सर्च करे। वर्चुअल रियलिटी ऐसी टेक्नोलॉजी है, मिसाल के तौर पर आपको एक रूम में भेज दिया जाता है और आपके हैंड पर, सर पर जो है मिसाल के तौर पर वो एक हेडफोन पहनाएंगे जिससे आपको आवाज़ें आएंगी, आपको एक चेयर पर बिठाएंगे जो वाइब्रेट भी होगी, तो आपको ऐसा माहौल प्रोवाइड कर दिया जाएगा, आपको लगेगा आप किसी और दुनिया में चले चले गए हैं। एक कंप्यूटर ने जो एनवायरनमेंट जनरेट किया वही आपको नज़र आएगा, आपकी आंखों पर भी वो एक आईना सा लगा देंगे, तो ग्लासेस लगा देंगे, तो आपको सारा कुछ आपको कंप्यूटर जनरेटेड एनवायरनमेंट नज़र आएगा और आप ऐसा फील करेंगे कि आप किसी और दुनिया में चले गए हैं और आप वहाँ मूव भी कर सकेंगे, आप चीज़ों को टच भी कर सकेंगे। तो ये सारी चीज़ें जो output आपको मिलेंगी, यानी कि टच कर सकेंगे, लेकिन होंगे आप उसी चेयर पर बैठे हुए, लेकिन उस चेयर वो ऐसा मूव करेगी आपको लगेगा कि मैं वाकई कहीं और हूँ। तो वो जो चेयर आपको output देगी वाइब्रेशन के ज़रिए, हिलने के ज़रिए, मूव करने के ज़रिए, या चेयर के अलावा भी कुछ फर्श इस तरह के बनाए गए हैं, रूम इस तरह के बनाए गए हैं, तो वो सारे जो रूम आपको output देते हैं वो क्या होती है, Tactile output. तो अगर आप इस टेक्नोलॉजी के बारे में दिलचस्पी रखते हैं तो हमने सर्च करना है क्या, virtual reality, what is virtual reality, what is V R. A display device usually conveys क्या करती है, text, graphics and video information. जो display device है उसके ये जिम्मे होते हैं। उनमें से monitor जो है एक display device का नाम है, is package as a separate peripheral. ये एक अलहदा से हम रखते हैं कंप्यूटर के साथ, जब हम जो डेस्कटॉप होते हैं सीपीयू अलहदा पड़ा होता है, monitor अलहदा पड़ा होता है। इसके अलावा LCD monitor भी हैं, वाइड स्क्रीन भी यूज़ होती है डिस्प्ले के लिए। ये monitor है तो इसमें इसके अंदर speaker लगे होते हैं। ये एक वाइड स्क्रीन है जो, ठीक है, जो डिस्प्ले के लिए यूज़ होती हैं। ये एक टेबल पर पड़ी हुई हैं, ठीक है, LCD वगैरह। और मिसाल के तौर पर ये एक हमारे पास क्या है, सीपीयू है, इसका जो ये दो उन्होंने यूज़ की हुई हैं, ठीक है। तो हम चाहे एक से ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं monitor.
Liquid Crystal Display, monitor के अलावा जो LCD यूज़ होती है उसको क्या कहते हैं, Liquid Crystal Display. इसमें लिक्विड यूज़ होता है, ठीक है, और क्रिस्टल यूज़ होते हैं, तो इसलिए इसको Liquid क्रिस्टल यूज़ कहते हैं। तो ये इंफॉर्मेशन को डिस्प्ले करने के लिए लिक्विड यूज़ करती है, इसके, इसके, इसलिए इसको LCD कहते हैं। आजकल ये बहुत आम हो गई है। इन दो टाइप को डिटेल में समझना आपके लिए ज़रूरी नहीं है, बस इतना समझ लें कि जो Active Matrix Display है, जो Active Matrix Display है ये महंगी है और ये हाई टेक्नोलॉजी है, ठीक है। अगर आपने कोई LCD लेनी है, अगर आप चाहते हैं कि आप अच्छी लें, हाई रेजोल्यूशन वाली लें, तो Active Matrix Display अच्छी है। अगर कोई सिर्फ आप डिवाइस इनके टाइप के नाम याद कर लें, Passive Matrix Display थोड़ी जो है Active Matrix Display जितनी हाई रेजोल्यूशन वाली नहीं है और उससे सस्ती है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप इनमें फ़र्क याद कर लें, इनको डिटेल से इस टेक्नोलॉजी को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, अभी आपके जो है इस वीडियो सीरीज़ का वो हिस्सा नहीं है। इसमें इतना समझ लें कि Active Matrix जो है वो महंगी है और वो हाई रेजोल्यूशन वीडियो डिस्प्ले करती है। Passive Matrix जो है उसके मुकाबले में लो रेजोल्यूशन है और ये सस्ती भी है। The quality of an LCD matter और LCD screen depends primarily on, quality किस बात पर डिपेंड करती है, रेजोल्यूशन पर, कि कितना रेजोल्यूशन ये डिस्प्ले कर रही है। इसके अलावा रिस्पांस टाइम कितना है, कि कितनी जल्दी वो हम अगर जो कंप्यूटर रेसिपी जो उसको अगर कोई चीज़ दिखाने के लिए देता है तो वो कितना टाइम लेती है उसको दिखाने में। ब्राइटनेस कितनी है, डॉट पिच कितनी है। डॉट पिच एक पिक्सल, पिक्सल की सूरत में डिस्प्ले होता है डाटा, ठीक है। तो एक पिक्सल दूसरे पिक्सल से कितने फासले पर है, इसको कहते हैं डॉट पिच। तो डॉट पिच कितनी है, यानी कि पिक्सल के दरमियान फासला कितना है, कंट्रास्ट रेशो कितनी है, यानी कि ब्राइटनेस वगैरह और ये सारी चीज़ें कितनी है। अगर दो ऑब्जेक्ट पड़े हुए हैं कितने कलर यूज़ हो रहे हैं उसमें, अगर दो ऑब्जेक्ट पड़े हुए हैं तो एक ही थोड़ा सा फ़र्क है उनमें, तो वो कितने क्लियरली हमें पता चल जाता है, ये है कंट्रास्ट रेशियो। तो ये जो पांचों चीज़ें हैं ये हमें बताती हैं कि LCD की या Monitor की इन सारी चीज़ों की क्वालिटी बताती हैं, यानी कि रेजोल्यूशन कितना हाई है, रिस्पॉन्स टाइम कितना अच्छा है, ब्राइटनेस कितनी अच्छी है। तो इसमें ये पूछा जा सकता है कि जो LCD या Monitor की क्वालिटी है वो किस चीज़ पर डिपेंड करती है, उसके फैक्टर कौन से हैं। तो ये सारा वो फैक्टर हैं जिन पर क्वालिटी डिपेंड करती है। रेजोल्यूशन क्या है? Resolution is the number of horizontal and vertical pixel. हम लास्ट वीडियो में भी डिस्कस कर चुके हैं कि स्क्रीन पर इस तरह के डॉट होते हैं, ठीक है, जिनको हम पिक्सल कहते हैं। तो जितने पिक्सल यूज़ हो रहे हैं साल के तौर पर ये अब फोर बाई फोर पिक्सल या फोर बाई फाइव है, ठीक है, यानी कि ये टोटल बीस पिक्सल हैं स्क्रीन पर, लेकिन ये बहुत छोटी समझ लें स्क्रीन है, आमतौर पर सैकड़ों की तादाद में पिक्सल होते हैं ये। तो रेजोल्यूशन जो है वो जितने ये पिक्सल यूज़ हो रहे हैं उन पर डिपेंड करता है। जितने ज़्यादा स्क्रीन पर पिक्सल यूज़ हो रहे हैं हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल, उन पर रेजोल्यूशन डिपेंड करता है। Higher resolution use a greater number of pixel. मिसाल के तौर पर हमने इधर एक और बनाया है, ठीक है, उनमें सिर्फ दो बाई दो पिक्सल हैं, इतने होते नहीं हैं, इससे ज़्यादा होते हैं, लेकिन मैं मिसाल के लिए बना रहा हूँ। एक में इतने पिक्सल हैं और एक में ये नीचे वाले में कम पिक्सल हैं, तो ये सिर्फ टू बाई टू है। तो कौन सी क्वालिटी अच्छी होगी? डेफिनेटली ऊपर वाली जो फोर बाई फाइव है वो नीचे वाले से अच्छा डिस्प्ले देगी। तो ये होती है रेजोल्यूशन। कोई पूछे रेजोल्यूशन क्या होती है, is the number of horizontal, horizontal जो साइड इस तरह होते हैं, ठीक है, लेफ्ट टू राइट और वर्टिकल ऊपर से नीचे। तो ये सारे जो जितने भी पिक्सल हैं, जितने ज़्यादा हैं उतनी रेजोल्यूशन अच्छी होगी। ये उन्होंने वैसे मुख्तलिफ स्क्रीनों की दिखाई हुई है। ये एक स्क्रीन है, उस पर fourteen hundred and into ten fifty resolution है। ये एक और स्क्रीन है, इस पर नाइनटीन ट्वेंटी की रेजोल्यूशन है, ठीक है। इस तरह ये मुख्तलिफ रेजोल्यूशन की ये अभी एक सेटिंग है, इधर रेजोल्यूशन सेटिंग किस तरह होती है ये दिखाया गया है। तो बस ये समझाने के लिए है कि रेजोल्यूशन कितनी हो सकती है या ये कैसे सेट होती है। Display devices में जी पी यू यूज़ होता है, ठीक है, G P U graphical processing unit. ये क्या करता है, ये हमें बताता है कि इमेज किस तरह शो होगा, कितनी देर में शो होगा और Display device पर किस तरह होगा, ठीक है। तो ये हर कंप्यूटर में सिस्टम यूज़ हो रहा होता है। Graphic processing unit control the manipulation and displays of graphics on a display device, कि किस तरह ग्राफिक को डिस्प्ले करना है Display device पर, ये कौन डिसाइड करता है, ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट। तो ये पता होना चाहिए ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट क्या होता है। LCD monitor use a digital signal and should plug into a, अच्छा जो जो LCD monitor है या कोई भी monitor है, कोई भी वीडियो device है, तो ये कहाँ यूज़ होती है, ये दिखाया गया है। कंप्यूटर का सीपीयू वगैरह दिखाया गया है। तो कंप्यूटर जो नोटबुक है उसकी साइडों पर या जो सिस्टम यूनिट हमने पढ़ा है उसके सामने या बैक पर इस तरह की पोर्ट बनी होती हैं, ठीक है। ये पोर्ट बनी हुई है, ये पोर्ट बनी हुई है। इन पोर्ट्स पर क्या लगा है, स्टैंडर्ड Monitor और पोर्ट, इस पर Monitor इस तरह की पोर्ट पर लगते हैं अगर किसी के पास कंप्यूटर है। ये अगर कोई वीडियो device हमने और अटैच करते हैं तो इस जगह लगे। डी वी आई पोर्ट, अगर कुछ device में डी वी आई पोर्ट को जो है उनको चाहिए होती है तो वो इस जगह पर लगती हैं, ठीक है। तो इस तरह की पोर्ट बनी होती हैं मुख्तलिफ, तो इन पर क्या लगता है, Display devices. तो Display devices कहाँ लगती हैं, Monitor, LCD. तो हमने ये भी पढ़ लिया है कि LCD की क्वालिटी किस चीज़ों पर डिपेंड करती है, LCD में कौन कौन सी क्वालिटी यूज़ हो रही होती हैं, तो ये सारी चीज़ें। प्लाज्मा Monitor जो हैं वो एक ख़ास किस्म के Monitor हैं।
इनमें प्लाज्मा, ये जो सामने स्क्रीन में हमें देख रहे हैं ये प्लाज्मा स्क्रीन वाले Monitor हैं, पर इनकी सबसे बड़ी क्वालिटी क्या है, ये 150 इंचेस तक, यानी कि ये तकरीबन जो है पाँच फुट से भी ज़्यादा बड़ी स्क्रीन हमें प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो इनमें प्लाज्मा टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही होती है। जो प्लाज्मा Monitor हैं ये हमें बड़ी स्क्रीन ऑफर करते हैं और इनमें प्लाज्मा टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही होती है। टेलीविज़न जो है वो भी गुड output है। अगर हमने कंप्यूटर को अटैच करना है टेलीविज़न के साथ, वो भी अटैच कर सकते हैं, तो उनके लिए कन्वर्टर यूज़ होता है। Digital television offer the crisper high quality output. अगर हम टीवी को यूज़ करते हैं तो हमें ज़्यादा अच्छी output मिलेगी, क्योंकि टीवी को तो डिज़ाइन ही सिर्फ output के लिए किया जाता है, कंप्यूटर में तो सारी चीज़ें होना होती हैं। तो टीवी की सबसे अच्छी किस्म कौन सी है? एच डी टीवी। तो अगर टीवी को हमने कंप्यूटर के साथ अटैच करना है तो क्या यूज़ करना पड़ेगा? कन्वर्टर यूज़ करना पड़ेगा। ये बात याद रखना ज़रूरी है। ये अब एक टीवी को उन्होंने एक device से अटैच किया हुआ है, ये दिखा रहे हैं इस device से, इसको सेंसर कहते हैं यहाँ, ठीक है। तो वो उसको टीवी पर देख रहा है, साथ साथ जो वो स्टेप कर रहा है, वो कोई गेम खेल रहा है या इस तरह की एक्टिविटी कर रहा है। तो हम टीवी को भी कंप्यूटर के साथ अटैच कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए कन्वर्टर चाहिए होता है। साइज़ मैटर, मैंने कि इस ये इधर बताया गया है कि साइज़ जो होता है ना, अगर साइज़ जितना बड़ा हो उतना हम क्लियरली चीज़ों को देख सकते हैं। Monitor का साइज़ जितना बड़ा हो, जितनी रेजोल्यूशन अच्छी हो। A CRT monitor is a desktop monitor that contains the cathode ray tube. पुराने Monitor में ज़्यादातर cathode ray tube use होती थी, ठीक है, जो पुराने Monitor थे, लेकिन उनका साइज़ जो है वो बड़ा था। ये जो इस तरह के Monitor भी, भी शायद अवेलेबल हैं ज़्यादा जगहों पर, तो ये बड़े साइज़ के होते हैं, ठीक है। इनमें cathode ray tube use हो रही होती हैं। अभी आमतौर पर छोटे Monitor यानी LCD यूज़ हो रही होती है इसमें, लेकिन पहले वाले Monitor जो थे वो CRT monitor उनको कहते थे। प्रिंटर जो है, पहले हमने देखी है display devices, अब देखते हैं प्रिंटर। प्रिंटर भी क्या होते हैं? Producer text and graphics on physical medium, कि ये एक पेज या फिजिकल किसी कार्ड वगैरह पर चीज़ें प्रिंट करके देते हैं। Printed information is called a hard copy. आपने सुना होगा कि आप इस बुक की hard copy है, बाज़ दफ़ा स्टूडेंट कह रहे होते हैं कि बुक की hard copy है या नहीं है, या soft copy. Soft copy वो कहते हैं जो कंप्यूटर पर पीडीएफ फॉर्म में हो, पीपीटी जो प्रेजेंटेशन की फॉर्म में हो, ठीक है। अगर hard copy या प्रिंट आउट कहें तो इसका मतलब होता है कि वो प्रिंट की हुई है, यानी कि बुक की फॉर्म में है, पेजेस की फॉर्म में है, तो उसको hard copy या प्रिंट फॉर्म। तो कोई पूछी hard copy किसे कहते हैं, तो आपने बताना है hard copy जब पेज पर कोई डेटा प्रिंट हो जाए तो उसको hard copy कहते हैं, या प्रिंट आउट निकाल लें तो उसको hard copy कहते हैं, या प्रिंट आउट भी यही होता है। तो soft copy क्या होती है? जो स्क्रीन पर पीडीएफ फॉर्म में या किसी और फॉर्म में होती है वो soft copy होती है।
जो प्रिंट है वो दो फॉर्म में होता है, एक लैंडस्केप एक पोर्ट्रेट में, ठीक है। तो इस तरह जो सीधा भी हो सकता है, ठीक है, और एक फिर इस तरह भी हो सकता है। तो ये हमें सेटिंग से पहले पूछा जाता है कि हमने कौन सा रखना है, ठीक है, लैंडस्केप रखना है या पोर्ट्रेट रखना है। तो जिस तरह हमें इमेज चाहिए वो हम उस तरह रख सकते हैं। ये जो ऊपर दिखाया गया ये पोर्ट्रेट है और ये लैंडस्केप है नीचे वाला। बिफोर परचेजिंग अ प्रिंटर, जब हमने कोई प्रिंटर खरीदना है तो ये क्वेश्चन की लिस्ट है, हम ये सारे पूछ सकते हैं। बजट कितना है, सबसे पहले ज़ाहिर है बजट अगर हमारे पास कम है तो हम सस्ता प्रिंटर ही खरीदेंगे, लेकिन उसकी क्वालिटी भी कम होगी। फास्टर कितना होना चाहिए, कलर चाहिए या ब्लैक एंड वाइट चाहिए, एक पेज पर मुझे, मुझे कितनी कास्ट बननी चाहिए ये भी अंदाज़ा लगाना पड़ेगा, क्योंकि कुछ कलर वाले तो फिर ज़्यादा कलर चूज़ करेंगे। Do I need multiple copies, मुझे मल्टीपल कॉपी करनी होती है या एक आधी कॉपी करनी होती है। ग्राफिक्स प्रिंट करने होते हैं नहीं करने होते। Do I want to print photo, photo print करनी है नहीं करनी होती। क्या ऐसा मुझे प्रिंटर चाहिए जिसके साथ मैं डायरेक्ट मेमोरी कार्ड अटैच करूं और वो प्रिंट कर दे, या मुझे ऐसा चाहिए जो कंप्यूटर के साथ अटैच करना है। तो ये सारे सवाल हैं। Do I want wireless printer, यानी कि जिसके साथ तार ना लगानी पड़े, नेटवर्क के साथ अटैच होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, एक साल में मुझे कितना प्रिंट करना पड़ेगा, और मैंने इन्वेलप प्रिंट कर सकता है, ठीक है, या और कितने कर सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये हमें क्वेश्चन पूछना पड़ेगा। इन क्वेश्चन को आपने एक दफ़ा इधर से स्क्रीनशॉट ले लें या वैसे भी पास करके आप पढ़ सकते हैं कि ये जो क्वेश्चन मुझे पूछने होते हैं, अगर आप नोट करना चाहें तो इनको नोट भी कर सकते हैं। अमूमन आपको इनमें से ज़्यादातर क्वेश्चन ज़हन में बैठ जाने चाहिए कि कौन कौन सी चीज़ें चाहिए होती हैं। कि मुझे प्रिंटर जब लेना है अगर ये पूछा जाए तो हमें कौन कौन सी चीज़ें देखनी है, तो ये सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं। Display device के बाद हम प्रिंटर देख रहे हैं, ये अपने साथ साथ याद रखना है। ये प्रिंटर उन्होंने दिखाए हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के प्रिंटर हैं। कुछ प्रिंटर जो हैं ये देखें प्रिंटर इस जगह अटैच होता है, तो कुछ प्रिंटर जो ऐसे होते हैं जो सिर्फ रसीद वगैरह प्रिंट करते हैं, ये देखें, या कुछ प्रिंटर जो हैं वो शायद ज़्यादा कंप्यूटर के यूज़ होते हैं। ये नो Non Impact Printer, ये एक ख़ास किस्म का प्रिंटर होता है, ठीक है। Form character and graphics on a piece of paper without actually striking the paper. ये पेपर को टच नहीं होता लेकिन पेपर पर क्या करता है, करेक्टर भी प्रिंट कर देता है तो ग्राफिक्स भी प्रिंट कर देता है। Non Impact Printer, ये कोई पूछे Non Impact Printer क्या होता है, जो पेपर को टच नहीं करता लेकिन टच किए बगैर ये सारी चीज़ें बना देता है, उसको Non Impact Printer कहते हैं। ये सारे प्रिंटर जो हैं ये Non Impact Printer हैं। कौन कौन से? Ink jet printer, photo printer, laser printer, thermal printer, mobile printer, label and postage printer, plotters. तो Non Impact Printer ये सारे हैं। Large format printer.
Inkjet printer from character and graphic by spraying tiny drops of liquid ink, ठीक है, ये स्प्रे करता है उस पर, ठीक है, टच नहीं करना होता। आपको पता है कि नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर जो मैंने कहा है ये टच नहीं करेगा, तो ये स्प्रे करेगा, ठीक है। ज़्यादातर ये कलर फॉर्म में मिल जाता है और ब्लैक एंड वाइट में भी जो मिल जाता है। डॉट पर इंच क्या है कि जितने डॉट जितना हमें चाहिए, ठीक है। मिसाल के तौर पर 300 डी पी आई वाला चाहिए, 300 डी पी आई वाला चाहिए तो उस पर 300 डॉट, जैसे कि मैंने कहा डॉट की सूरत में हमारे पास जो भी चीज़ डिस्प्ले जो होती है रेजोल्यूशन पर भी जो स्क्रीन का रेजोल्यूशन है वो भी इसी बात पर डिपेंड करता है। इसके अलावा स्क्रीन के अलावा जो प्रिंटर पर पेज पर भी जितने जितना हमने अच्छा रेजोल्यूशन लेना है उतना मिल सकता है। 600 डी पी आई वाला प्रिंटर भी मिलता है, 1200 डी पी आई वाला प्रिंटर भी हमें मिलता है। तो इंक जेट प्रिंटर क्या होता है, ठीक है, जो इंक जिनमें से इंक स्प्रे होती है। तो आमतौर पर जब आप शॉप्स में कोई चीज़ प्रिंट कराने जाते हैं तो मुख्तलिफ़ किस्म के प्रिंटर हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं है आपको एक ही तरह का प्रिंटर नज़र आए। तो उनमें से एक जो किस्म है वो इंक जेट प्रिंटर है। ये उन्होंने आमतौर पर दिखाया है कि कैसे इंक जो है प्रिंटर काम करता है, उसमें हम जो है इंक भी डालते हैं, ठीक है। फिर उनमें कुछ ना जो इंक जो है बबल की फॉर्म में कन्वर्ट होती है वो फिर आगे पेज पर इस तरह शिफ्ट हो जाती है। तो ये सिर्फ उन्होंने वर्किंग बताई हुई है थोड़ी सी। फोटो प्रिंटर क्या होता है, जो फोटोज़ को प्रिंट कर देता है किस पर, फोटो लैब जो है ना उस क्वालिटी पर जो है प्रिंट कर देता है। इनमें ज़्यादातर इंक जेट टेक्नोलॉजी यूज़ होती है, जो हम अभी देख रहे थे कि what is ink jet technology पिछली स्लाइड में, कि इंक जेट प्रिंटर जो होते हैं उनकी फॉर्म होती है, फोटो जो प्रिंट करते हैं वो भी इंक जेट टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, उनमें भी स्प्रे होता है। टिकट ब्रिज ये एक ख़ास किस्म की device है, ठीक है, वो जो हमें क्या अलाउ करती है, प्रिंट अगर हम डायरेक्टली कैमरे के साथ अटैच कर दें, मतलब कंप्यूटर को यूज़ ही ना करना पड़े। Print from a memory card and preview photos on a built in LCD screen, ठीक है। तो ये एक ये मतलब एक तो डिजिटल कैमरा के जरिए प्रिंट कर सकते हैं, और दूसरा ये क्या होता है ऑप्शन कि प्रिंटर पर ये एक LCD लगी होती है छोटी सी, वहाँ से भी हम देख सकते हैं कि कैसे प्रिंट होना है या क्या प्रिंटर का रिजल्ट आएगा, ठीक है। अब ये देखें, ये ये भी प्रिंटर पर लगी हुई है LCD, ठीक है। ये भी एक छोटी सी LCD लगी हुई है जो हमें दिखा रही है कि कैसा प्रिंट होगा। ये जो ऊपर वाला प्रिंटर है ये सिर्फ एक ही साइज़ का जो फोर बाई सिक्स इंच की फ़ोटो प्रिंट कर रहा है। नीचे वाला क्या है, मुख्तलिफ साइज़ की करना चाहें तो हम कर सकते हैं। तो हमने दो किस्म के देखे हैं, पहला हमने एक जेट प्रिंटर देखा है, फिर फ़ोटो प्रिंटर देखा है।
Laser printer, laser printer क्या होता है? हमें हाई क्वालिटी देता है, हाई स्पीड देता है, ब्लैक एंड वाइट भी होता है और कलर भी होता है, ठीक है। तो ये laser printer ये इसमें जो होता है। Laser printer क्या करता है, पहले जो है जो भी इमेज होता है वो लेज़र के ज़रिए इस ड्रम में से होता है, एक ड्रम टाइप बना होता है, तो फिर ये आगे ड्रम पेपर के साथ टच करता है, पूरे पेपर के साथ टच करता जाता है, तो फिर ये पेपर पर चीज़ें प्रिंट हो जाती हैं। Laser printer. A multi function peripheral, कोई पूछे एम एम एफ पी क्या होता है या मल्टी फंक्शन पेरिफेरल क्या होता है, is a single device that prints, scans, copies and in some cases faxes. ये सारी क्वालिटीज उसमें अवेलेबल होती हैं। बाज़ प्रिंटर होते हैं जो फोटो कॉपी भी कर रहे होते हैं, प्रिंटिंग भी कर रहे होते हैं, फोटो भी उनसे निकल आती है, ये सारी किस्म की प्रिंटिंग वो करते हैं। उनको मल्टी फंक्शन, मल्टी फंक्शन जो ज़्यादा फंक्शन है परफॉर्म कर सकें। पेरिफेरल, पेरिफेरल सिर्फ सिंपल जो वर्ड मुश्किल है, लेकिन इसका मतलब सिंपल यही होता है कि device जो साइड पर अटैच हो, यानी कि monitor, monitor भी हम जो है वो पेरिफेरल एक किस्म का होता है। इस तरह पेरिफेरल जो होता है वो जो साथ में device अटैच हो, बस इसको आपने ये याद रखना है। पेरिफेरल का मतलब वैसे किनारा होता है, एज होता है, तो जो साथ में किनारे के साथ केबल के जरिए device अटैच हो उसको पेरिफेरल भी कह देते हैं। मल्टी फंक्शन जो ज़्यादा काम कर सके, यानी कि प्रिंट भी कर सकती है, स्कैन, कॉपी, ये सारे काम कर सकती है, तो उसको क्या कहेंगे, multi function peripheral. Sometimes called an all in one device, यानी कि ऑल इन वन device. तो उसकी ये शेप भी होती है और भी शेप्स हो सकती हैं, मुख्तलिफ कंपनियों की मुख्तलिफ शेप्स हो सकती हैं, तो ये ज़्यादा काम कर सकती हैं। तो मल्टी फंक्शन पेरिफेरल क्या होती है ये आपने याद रखना है। thermal printer क्या होते हैं, generate image by pushing electricity heated pins. तो इनमें पिन्स यूज़ होती हैं, जब वो हीट होती हैं, ठीक है, तो वो हीट सेंसिटिव पेपर यूज़ होता है उनमें, तो वो जब उस पर हीट पड़ती है तो उस हिसाब से उस पर चीज़ें प्रिंट हो जाती हैं। तो ये दो किस्म के होते हैं जो हीट वाले प्रिंटर होते हैं, ठीक है। एक थर्मल वैक्स ट्रांसफ़र प्रिंटर होते हैं और एक डाई सब्लिमेशन प्रिंटर होते हैं। तो इनको सिर्फ इनके नाम ही काफ़ी हैं। आगे इनके मज़ीद हम जो है किसी और सब्जेक्ट में अगर आपने कंप्यूटर के रिलेटेड पढ़ा या ग्राफिक्स के रिलेटेड खास सब्जेक्ट पढ़ा तो उसमें आगे हम इनकी वजाहत करेंगे। अभी आपको thermal printer में ये याद रखना चाहिए कि ये हीट को यूज़ करते हैं और इनमें पिन्स यूज़ होती हैं और इनकी जो मेन टाइप्स हैं ये दो हैं। मोबाइल प्रिंटर सिंपल ये है कि लाइट वेट होते हैं और हम इनको कहीं भी ले जा सकते हैं, ठीक है, नोटबुक के साथ अटैच कर सकते हैं। ये छोटे से प्रिंटर होते हैं, ठीक है, तो बस ये कहीं भी शिफ्ट कर सकते हैं, इनको मोबाइल प्रिंटर कहते हैं। और इनमें बैटरी भी होती है, इसलिए इनके साथ बिजली भी नहीं लगाना पड़ती, इलेक्ट्रिसिटी यूज़ नहीं करना पड़ता। लेबल प्रिंटर क्या होते हैं, जो लेबल प्रिंट करते हैं, स्टैम्प प्रिंट करते हैं, आमतौर पर स्टोर्स पर होते हैं, जो उनको रसीदें वगैरह प्रिंट करने के लिए यूज़ किया जाता है, छोटे से प्रिंटर होते हैं, ठीक है।
एडहेसिव टाइप मटेरियल का मतलब होता है जो ऊपर लगाया जाता है, यानी कि ये अब कोई भी चीज़ हमने बेचनी है तो उसके ऊपर लगा देते हैं उसकी कीमत। तो इस तरह का जो मटेरियल होता है जो हमने किसी के ऊपर अटैच करना होता है, ऐड करना होता है, उसको एडहेसिव कहते हैं, ठीक है। तो ऐसी चीज़ों को प्रिंट करने के लिए कौन से यूज़ होते हैं? लेबल प्रिंटर। तो एक पोस्टेज प्रिंटर कौन सा होता है? जो पोस्टेज स्टैम्प्स को प्रिंट करे उसको कहते हैं पोस्टेज प्रिंटर। तो ये छोटे छोटे डेफिनेशन ये हमने याद करनी है। पोस्टेज प्रिंटर क्या होता है? जो स्टैम्प्स प्रिंट करे। प्लाटर क्या होते हैं? जो हम बड़े बड़े जिसके ज़रिए हम ग्राफ प्लाट कर सकें। लार्ज फॉर्मेट प्रिंटर क्या होते हैं? जो भी क्या करते हैं, create photo realistic quality colour prints on larger scale, यानी कि बड़ी फोटो के लिए हम ये दोनों चीज़ें यूज़ करते हैं, प्लाटर भी और लार्ज फॉर्मेट प्रिंटर भी। ये देखें, ये दिखाया गया कि ये बहुत बड़ी बड़ी पिक्चर प्रिंट करने के लिए यूज़ करते हैं प्लाटर और कौन सा, लार्ज फॉर्मेट प्रिंटर। पहले ये सारे जो प्रिंटर हम देख रहे थे ये कौन से हैं? नॉन इम्पैक्ट आपने देखा था। अब इम्पैक्ट प्रिंटर कौन से होते हैं? जो पेपर को एक्चुअली टच करते हैं, स्ट्राइक करते हैं। हमने पहले नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर देख रहे थे, ठीक है। ये ग्राफिक्स सिंपल वही डेफिनेशन है, लेकिन यहाँ पर not striking a paper और बाई स्ट्राइकिंग अ पेपर। तो जब स्ट्राइकिंग आ जाए तो हमने कहना है वो इम्पैक्ट प्रिंटर होते हैं, यानी कि वो पेपर को टच कर रहे होते हैं। एक्चुअली जिस तरह हम कलम पेपर के साथ टच करते हैं, और जो पीछे वाले हैं वो ज़्यादातर स्प्रे करते हैं या उन पर, यानी कि उनको पेपर को टच नहीं करते प्रिंटर। इनमें दो तरह के प्रिंटर होते हैं, एक dot matrix printer होते हैं, एक लाइन प्रिंटर होते हैं। dot matrix जो प्रिंटर होते हैं ये प्रोड्यूस करते हैं इमेज। किस कैसे इमेज प्रोड्यूस करते हैं? When tiny wire pins on a print head mechanism strike on ink ribbon, ठीक है। तो इंक रिबन जिसमें यूज़ होता है, जिसमें स्याही होती है, तो जिसमें फिर वो जब टीनी वायर होती हैं, ठीक है, वो पेन्स होती हैं, जब वो टच करती हैं तब प्रिंट होता है। और लाइन प्रिंटर में क्या होता है? Prints on entire line at a time, जिनमें एक लाइन जो है वो प्रिंट होती है, उसके बाद दूसरी लाइन प्रिंट होती है, इस तरह। तो इनमें बाकायदा पे, पेज को प्रिंटर टच कर रहा होता है। तो ये पेन्स लगी हुई हैं, ये दिखाया गया है इधर ना, ये पेन्स आगे लगी होती हैं। तो जैसे ये पेपर को टच करती हैं वहाँ पर राइट करती हैं। तो इनमें दो किस्म के पेपर हैं, ए लाइन प्रिंटर, एक dot matrix printer. तो जिन इनके नाम याद रखने हैं। और ये दोनों कौन से हैं? Impact printer. Impact printer कौन से होते हैं? जिनमें पेपर टच करे। ये ऑडियो output devices हैं, कौन कौन सी होती हैं? speaker होते हैं, ठीक है, इसके अलावा माइक यूज़ हो सकते हैं या एयरबड यूज़ हो सकते हैं। ये सारी चीज़ें कौन सी होती हैं? speaker या audio output devices. High quality sound, ठीक है, interact with multimedia presentation, listen to music, view movies, ये सारे काम करने के लिए हम ये यूज़ कर सकते हैं। हेडफोन, एयरबड्स, ठीक है।
ये जो है ना, ये हेडफोन है, ये बड़े साइज़ के होते हैं। जो ईयरबड होते हैं also called earphone rest inside the ear canal. तो ये छोटे से होते हैं, ये कान में हम रख लें तो सामने वाले बंदे को हो सकता है नज़र भी ना आए, तो ये थोड़े छोटे होते हैं। हेडफोन और ईयरबड में यही फ़र्क होता है, लेकिन ये होते speaker ही हैं। Speaker, हेडफोन और ईयरबड्स, ये तीनों जो है ऑडियो को सुनने के लिए इस्तेमाल होते हैं। वायरलेस speaker जो है वो जो वो भी यूज़ हो रहे हैं किस लिए, ब्लूटूथ में यूज़ होते हैं, उनको साथ नहीं लगाना पड़ता। ईयरबड भी जो है वायरलेस होते हैं, ब्लूटूथ वगैरह यूज़ होता है। तो ये पोर्टेबल होते हैं, छोटे होते हैं, तो इनको आसानी से हम एक जगह से दूसरी जगह लगा सकते हैं। पोर्टेबल का मैंने पहले भी बताया था, पोर्टेबल ऐसी चीज़ जिसको हम एक जगह से दूसरी जगह आसानी से ले जा सकें, ठीक है। Voice output occurs when you hear a person, जब कोई बोलता है तो हमें उसकी वॉइस output आती है। या कंप्यूटर अगर बोलता है, कंप्यूटर में कोई चीज़ चलती है तो वो भी उसकी वॉइस output नज़र आती है। सम वेबसाइट जो है वो सिर्फ output वॉइस में देती हैं, ठीक है, जैसे सॉन्ग्स वाली कोई वेबसाइट है तो इस तरह करके। अदर output devices कौन सी हैं? डाटा प्रोजेक्टर भी हैं और इंटरएक्टिव वाइट बोर्ड भी हैं। डाटा प्रोजेक्टर मैंने पहले बताया, जो जिनमें से लाइट निकलती है और वो दीवार पर पड़ती है और दीवार पर इमेज बन जाता है, इस तरह करके वो डाटा जो है वो कहीं भी प्रोजेक्ट करते हैं, डाटा प्रोजेक्ट करते हैं, इसलिए उनको डाटा प्रोजेक्टर कहते हैं। वाइट बोर्ड जो है एजुकेशन में ज़्यादातर यूज़ होते हैं। Force feedback जिनमें feedback मिलता है। Tactile output जिनमें से अगर वर्चुअल रियलिटी में यूज़ होते हैं, जिनमें से हमें पता चलता है कि हम दूसरे एनवायरनमेंट में चले गए हैं। डाटा प्रोजेक्टर का बताया गया है, ये दिखाया भी गया है उसको। ये device है, इनको मल्टीमीडिया भी हम आम ज़ुबान में कहते हैं। तो जैसे ये दीवार पर पड़ती है, ठीक है, ये इधर से लाइट निकलती है इस जगह से, ठीक है, ये जो लाइट लगी है, तो ये दीवार पर जब पड़ती है, अब दीवार पर हम प्रिंट कर लेते हैं या किसी जगह पर भी, तो इनको क्या कहते हैं, data projector. Interactive white board ये स्क्रीन में दिखाया गया है, ये बच्चे पढ़ भी रहे हैं, इनको हम टच भी कर सकते हैं, चीज़ें बना भी सकते हैं। तो ये अब दूसरे बोर्ड की जगह ये इंटरैक्टिव वाइट बोर्ड आ गए हैं जो कंप्यूटर से चलते हैं, तो ये भी एक output device है। Force feedback और Tactile output, ये दोनों हमें क्या करते हैं, अगर हम गेम खेल रहे हैं, जैसे हम ये गाड़ी को मार रहे हैं, तो जैसे गाड़ी यकदम घूमती है तो हमें पता चलेगा, यानी कि हमें उसकी feedback भी मिलेगी, ठीक है, बाकायदा उसकी आवाज़ भी आएगी और हमें जो है ये गेम, हालांकि हालांकि हम गेम खेल रहे होंगे, तो जैसे ही जिस तरह की कंडीशन होगी उस तरह की हमें output भी साथ में मिलेगी, ठीक है। तो ये जब output मिलती है तो गेम में भी ये यूज़ होते हैं, उनको कहते हैं force feedback. लेकिन जब किसी वर्चुअल रियलिटी वगैरह में यूज़ कर रहे हो तो उधर जो सारी output, इसको क्या कहते हैं, tactile output with a physical response from the device, ठीक है। तो ये भी फिजिकल रिस्पांस होता है, नीचे वाला भी फिजिकल रिस्पांस ही होता है, इसमें थोड़ा सा फ़र्क होता है। तो इस लेक्चर में हमने कौन कौन सी output devices देखी हैं, एक हमने Tactile output देखी है जो भी देखी है, और दूसरे नंबर पर force feedback. इससे पहले हम कौन से देख चुके थे, वाइट बोर्ड और डेटा प्रोजेक्टर। उससे भी पहले हमने ऑडियो output देखी है। ऑडियो में speaker भी आ जाते हैं, हेडफोन भी आ जाते हैं, ईयरबड भी आ जाते हैं। और उससे पहले हमने कौन से देखे हैं, monitor display devices में LCD भी आ जाती है।
और प्रिंटर में बहुत सारी किस्म के प्रिंटर होते हैं, लेबल प्रिंटर होते हैं। और दो मेन जो प्रिंटर की हमने किस्में देखी हैं वो कौन से प्रिंटर हैं जो मेन एक आपने पढ़े हैं, एक इम्पैक्ट प्रिंटर है, एक Non Impact है। इम्पैक्ट में पेपर के साथ टच होता है प्रिंटर का सारा, जो पेन टच होती हैं, और उससे पेपर की क्वालिटी पर भी असर होता है। और Non Impact में क्या होता है, पेपर की क्वालिटी इम्पैक्ट नहीं होती, क्योंकि पेपर खैर वो चीज़ें टच ही नहीं हो रही होती, उन पर स्प्रे हो रहा होता है या दूर से उन पर प्रिंटिंग हो रही होती है। तो उनमें भी मुख्तलिफ़ किस्म के प्रिंटर हैं। तो ये हमने सारी output devices को कवर कर लिया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।